चीप जस्टीच अफ इंडिया, जस्टीच भोबडे, कानुन मंत्री स्रीमान रविशंकर प्रशाज जी, मैंच पर उपस्थित, सुप्रेम कौट के नियादी दिजगाण, अटर्णी जरनल अफ इंडिया, इस कान्फरंस में दुनिया भर से आये हुए अन्य उच्चे नियालों के सभी आदर्णी नियादीश, भारत के सुप्रेम कौट और हाई कौट के सम्मानित जजीश, अतिदिगाण, देवी और सजनों, दुनिया के करोडों नागरिकों को न्याए और करीमा सुनिश्चित करने वाले, आप सभी दिगजों के बीच आना अपने आप में एक सुख़द अनुभाव है। न्याए की जिस चैर पर आप सभी बैठते हैं, वो सामागजीक जीवन में भरोसे और विश्वास का महत्वपुन स्थान है। मैं रदय पुर्वग आप सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ। साथ्यों ये कांफरंस 21 सदी के तीसरे दसक के ही शुरुआत में हो रही है। ये दशक भारत सहीत पूरी दुनिया में होने वाले बड़े बदलावों का दशक है। ये बड़लाव सामाजी, आर्थिक और तक्निकी हर मोर्चे पर होंगे। ये बड़लाव तरक संगत होने चाहिए और न्याय संगत भी होने चाहिए। ये बड़लाव सब के हित में होने चाहिए। भविश्य की आवश्रक्ताओं को देखते भी होने चाहिए। और इसलिए जुडिशरी एंड दे चेंजिंग वर्ड इस विशे पर महन्मंतन मैं समझता हूँ बहुत ही महत्तपून है। सात्यों भारत के लिए बहुत सुख़द अफसर भी है कि महत्तपून कांफरंस आज उस कालखन में हो रही है। जब हमारा देश राष्पिता महत्तपा गांधी की 150 वी जन्म जैनती मना रहा है। पुझ्य बापू का जीवन सत्य और सेवा को समर्पित था। जो किसी भी न्याय चंत्र की नीव माने जाते हैं। और हमारे भापू खुद भी तो वकिल थे बैरिश्टर थे और अपने जीवन का पहला मुकदमा उन्होंने लड़ा। उसके बारे में गांधी जी ने बहुत विस्तार से अपने आत्म के धा में लिखा है। गांधी जी तब बंबई जो आज का मुंबई है वहाँ थे संगर्ष के दिन थे किसी तरह पहला मुकदमा मिला था। लेकिन उन्हें कहा गया कि उस केस के एवेज में उन्हें किसी को कमिशन देना होगा। गांधी जी ने साप कह दिया था कि केस मिले या न मिले कमिशन नहीं दूगा। सत्य के प्रती अपने विचारों के प्रती गांधी जी के मन में इतनी स्परस्टता थी है। और ये स्परस्टता आई कहां से है। उनकी परवरिश, उनके समस्कार और भारतिय दर्सन की नेंतर अध्यन से ये निकला है। Friends, भारतिय समाज में Rule of Law सामाजिक समस्कारों का आधार है। हमारे यहां कहा गया है छत्रयस्य, छत्रयस्य, छत्रम, यतधर्म, यानि Law is the King of Kings, Law is Supreme. हजारों वर्सों से चले आ रहे ऐसे ही विचार। एक बड़ी बज़ है कि हर भारतिय की न्याय पालिका पर अगहात आस्था है। सात्यों हाल में कुछ ऐसे बड़े फैसले हुए हैं, जिन को लेकर पूरी दुनिया में चर्चा थी। फैसले से पहले अनेज तरह की आशंका इव्यक्त की जा रही थी। लेकिन हुआ क्या। 130 करोड भारत बाच्चियों ने न्याय पालिका द्वारा दिये गए इन फैसलों को पूरी सहमती के साथ स्विकार किया। हजारों वर्षों से भारत नयाय के प्रती आस्ता के इनी मुल्यों को लेकर आगे बढ़ रहा है। यही हमारे समिधान की भी प्रेना बना है। पिछले वर्षी हमारे समिधान को सत्तर वर्ष पूरे हुए है। समिधान निर्माता डॉक्र बाबा साथ आम्मेटकर ने कहा था। Constitution is not a mere lawyer's document, it is a vehicle of life and its spirit is always a spirit of age। इसी भावना को हमारे देश की अदालतों हमारे सुप्रीम कोट ने अपने अपने समय में आगे भड़ाया है। इसी spirit को हमारी legislature और executive ने जीवनत रखा है। एक दूसरे की मर्यादाओं को समझते हुए तमाम चुनोतियों के बीच कई बार देश के लिए समिधान के तीनों पिलर्ष ने उचीत रास्ता ढूंडा है। और हमें गर्व है कि भारत में इस तरह की एक सम्रुत परंपरा विक्सित हुई है। बीते पांच वर्षों में भारत की अलग-अलग संस्तावने इस परंपरा को और ससक्त किया है। देश में ऐसे करीब पंदरा सो पुराने कानूनों को समाप्त किया गया है जिनकी आज के दौर में प्रासंगिक्ता समाप्त हो रही थी। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ कानून समाप्त करने में तेजी दिखाई गई है। समाज को मजबूती देने वाले नए कानून भी उतनी ही तेजी से बनाए गए है। ट्रांसजेंडर पंसंस के अधिकारों से जुड़ा कानून हो, तीन तलाग के खिलाब कानून हो या फिर दिव्यांग जनों के अधिकारों का दायरा बढ़ाने वाला कानून, सरकार ने पूरी सम्वेदन सिल्ता से काम किया है। Friends, मुझे कुछी है किस Conference में Gender Just World के विशय को भी रखा गया है। दुनिया का कोई भी देश, कोई भी सममाज, Gender Justice के भिना पूर्ण विकास नहीं कर सकता और न्याही न्याय प्रियता का दावा कर सकता है। हमारा समिधान Right to Equality के तहत ही Gender Justice को सुनिश्चित करता है। भारत दुनिया के उन बहुत कम देशों में से एक हैं, जिसने स्वतंतरता के बाद से ही महिलाओं को वोड देने का अधिकार सुनिश्चित किया। आज सत्तर साल बात अब चुनाओं में महिलाओं का एक participation अपने सर्वोचस्तर पर है। अभी कीशवी सदी का भारत इस participation को दूसरे पहलूओं में भी तेजी से आगे बढ़ा रहा है। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ जैसे सफल अभ्यावनों के कारण, पहली बार भारत के educational institutions में गर्ड चाइल का enrollment लड़कों से जादा हो गया है। और किसी भी हिंदुस्तानी को इस बात का गर्व होगा। इसी तरह सैन्य सेवा में बेटियों की न्यूक्तिया हो, फाइटर फ्लाइट्स की चैन प्रक्रिया हो, माइन्स में रात में काम करने की स्वतंतरता हो, सरकार भारा अनेक बढ़लाव किये गए हैं। आज भारत दुनिया के उन कुछ देशों में सामिल हैं, जो देश की केरियर वुमेन को 26 हफते की पेड मेटनेटी लीव देता है। साथियों, परिवर्तन के इस दौर में भारत नई उचाई भी हासिल कर रहा है, नई परिभाशाय गड़ रहा है, और पुरानी अवधानाओं में बढ़लाव भी कर रहा है। एक समय था, जब कहा जाता था कि तेजी से विकास और परियावरन के रक्षा एक साथ होना संभव नहीं है। भारत ने इस अवधारना को भी बदला है। आज जहां भारत तेजी से विकास कर रहा है, वहीं हमारा फॉरेस कवरवी तेजी से एक्षपांड हो रहा है। पांच-छे साल पहले भारत विश्व की ग्यारवी सबसे बड़ी अर्थववस्था था, पांच साल पहले। तीन-चार दिन पहले जो रिपोर्ट आई है उसके मताबिक, अब भारत विश्व की पांच-वी सबसे बड़ी अर्थववस्था है। यनि भारत के, भारत ने ये करके दिखाया है कि इन्फर्स्ट्रक्चर निर्मान के साथ साथ एन्वार्मेंट को भी सुरक्षित रखा जा सकता है। साथियो, मैं आज इस अवसर पर भारत की न्याय पालिका का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जिसने विकांस और परियावरण के बीच संतुलन की गंभीरता को समझा है, उसमें निरंतर मारदर्शन किया है। अनेक पब्लिक इंटरेस्ट लेटिकेशन पियाएल्स की सुनवाई के दौरान सुप्रिम कौट ने भी परियावरण से जुड़े मामलों को नए सिरे से परिभाशित किया है। साथियो, आपके सामने न्याय के साथ ही सिक्र न्याय की भी चुनोती हमेशा ही रही है। इसका एक हद तक समाधान टक्नलोजी के पास है। विशेश तोर पर कौट के प्रोसिजरल मैनेजमेंट को लेकर इंटरनेट अधारी टक्नलोजी से भारत के जस्टिस डिलेवरी सिस्टिम को बहुती लाब होगा। सरकार का भी प्रयास है कि देश की हर कौट को इकौट इंटिग्रेटेड मिशन मोड प्रोजेक्ट से जोड़ा जाए। नेशनल जुडिशल डटा ग्रीड की स्थापना से भी कौट की प्रक्रियाएं आसान बनेगी। आर्टिफिशल इंट्रिजेंस और मानुविय विवेक का तालमेल भी भारत में नयाईक प्रक्रियाओं को और गति देगा। भारत में भी नयायलव द्वारा इस पर मंधन किया जा सकता है कि किस छेत्र में किस तर पर उन्हें आर्टिफिशल इंट्रिजेंस की साहता लेनी है। इसके अलावा बदलते हुए समय में डेटा प्रोटेक्शन, साइबर क्राइम जैसे विशे भी अदालतों के लिए नई चुनोती बनकर उभर रगे हैं। इन चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए ऐसे अनेक विश्वयों पर इस कॉन्फरेंस में गंबीर मंथन होगा, कुछ सकारापग सुझाओ सामने आएंगे, मुझे विश्वास है कि इस कॉन्फरेंस से भविश्व के लिए अनेक बहतर समाधान भी निकलेंगे। एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत शुपकामनाओं के साथ इस समीत की सफलता के लिए मेरी सुपेच्छाओं के साथ साथ इस मंथन से जो आमरित निकलेगा वो न सिर्फ भारत को लेकिन नई उचाईयों को प्राप्त करने की मसकत कर रहें विश्व को भी अवश्य उप्योगी होगा इसी भावना के साथ मेरी शुपकामनाओं को कहते हुए मेरी वानी को विराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद ज्हाँ झाल ज्यूट